अस्सलाम वालेकुम, ठीक हो? दुआ करता हूँ आप सारे अच्छे से रहें, खुश रहें। ये एरर आता है ना Android 11 में, ये कुछ एरर आता है, ये मैं फ़िक्स बताऊँगा कैसे करते हैं, और प्लीज़ वीडियो को अच्छे से देख लेना। अगर आपका जो पीसी है वो ब्राउज़र नहीं निकालता किसी फ़ोन में, आप क्या करो, आप यूएसबी ड्राइवर सैमसंग के अनइंस्टॉल कर लो, ठीक है, और कोई भी फ़ोन एमटीपी मोड पे कनेक्ट करके रख लो। फिर जाओ साइट पे जहाँ पे क्या नाम है सैम की है ना साइट, वहाँ से यूएसबी ड्राइवर जो मिलेगा उसको इंस्टॉल कर लेना, वो फिक्स हो जाएगा, ठीक है, भी चलता है, ठीक है। अब हम देखते हैं सैमसंग फ़ोन में हम Frp Bypass कर कैसे कर लेंगे Android Version 11, 10, 9। अच्छे से देख लेना सारा, मैं आपको एक ही वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। यहाँ पे जब ब्राउज़र निकल गया उसके बाद हमने सर्च क्या करना है, A double D R O M, ठीक। ये जब हो जाएगा उसके बाद पहले नंबर पे देखो आप बाईपास गूगल अकाउंट, इस पे हमने क्लिक करना है। यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं होगी, सीधा आप गूगल ये गैलेक्सी स्टोर निकालो, ठीक है। यहाँ पे देखो कभी-कभी क्या होता है, जब ये अपडेट मांगता ना तो फिर बैक चला जाता है, तो फिर दोबारा यूएसबी लगा के रीओपन कर लेना, ठीक है ना, ब्राउज़र। नहीं तो एक और तरीका मेरे पास, जब ये इंस्टॉलिंग बताता ना बैक जाओ, ठीक है, तो ये वापस नहीं जाएगा। कभी-कभी दो बार भी अपडेट होता है, पहली बार 16 एमबी आता है, फिर आता है 40 एमबी, ठीक है ना, तीसरी बार भी कभी-कभी आता है अपडेट होने के बाद। तो अगर ये बैक चला गया तो फिर मैं ब्राउज़र से इसको क्या करूँगा, दोबारा ब्राउज़र ओपन कर लूँगा, सॉरी वो टूल से मैं ब्राउज़र ओपन कर लूँगा। तो अगर इंस्टॉलिंग के टाइम देखो अभी तो डाउनलोड हो रहा है ना, जब ये इंस्टॉलिंग कर लेगा उस टाइम आप बैक चले जाओ तो फिर ये दोबारा एमटीपी मोड पे नहीं जाता, समझ गए आप। तो यहाँ पे एक ही बार Android 11 तक आप देख सकते हो, ऐसे हो जाता, ये लास्ट वाला तरीका है, ठीक। अब नेक्स्ट वीडियो आपको पता ही है एंड्रॉयड 12 पे आने वाली है, मैं इंशाल्लाह जल्दी कोशिश कर लूँगा। ये देखो इंस्टॉलिंग आ गया ना, मैं बैक करता हूँ, तो तब तक गैलेक्सी स्टोर ओपन नहीं होगा जब तक वो कंप्लीट इंस्टॉल नहीं होगा, समझ गए। यहाँ पे देखिए आप, अब हो जाएगा, हो गया। अब यहाँ पे हमने क्या करना है, कंटिन्यू करके उसके बाद स्किप करते हैं। यहाँ पे सर्च बार में इसको परमिशन देता हूँ, डन। एस नाइन थीम या लॉन्चर कुछ भी लिख लो, हमने एस नाइन देखो, पहले हम एस नाइन करते थे, खुद ही वो लॉन्चर आता था, अब आजकल नहीं आता। तो आजकल एस नाइन थीम आप लिख लो, उसके बाद ये देखो ढूंढो उसको, ये चौथे नंबर पे है, ठीक, पहला वाला, ये वाला आपने देखना है एस नाइन लॉन्चर थीम कहाँ पे है। अभी सैमसंग अकाउंट इसमें नहीं डालते हम, ठीक। यहाँ पे परमिशन देते हैं, यहाँ पे इंस्टॉल ऑलवेज़ करना है, ओके करेंगे तो दोबारा आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा, ठीक है। अब ओपन करता हूँ मैं यहाँ पे, ओके एंटर ओके, ठीक है, फ़ोन ओपन हो गया। अब ये Frp Bypass नहीं हुआ, ठीक। अब हम क्या करते हैं, हमने करना है सेटिंग में जाना है, यहाँ पे सैमसंग अकाउंट डालना, समझ गए आप। तो यहाँ पे मैं सैमसंग अकाउंट डाल रहा हूँ। ये सैमसंग अकाउंट आपको मैं बताता हूँ क्यों डालते हैं हम, इसमें हमने बैकअप लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं पासवर्ड लगाता हूँ, ये हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे हम एग्री करते हैं, ये कोड आ गया। मैंने दूसरे फ़ोन में देखना पड़ेगा, दूसरे फ़ोन में मैंने लॉगिन करके रखा है या सीधा ओटीपी आपके नंबर पे जाएगा। ये आ गया इसका बैकअप कोड, ठीक है, हो गया ओपन, समझ गए। अब देखो हमने क्या करना है, ठीक है। ये देख लीजिए, ये फ़ोन है दूसरा, इसमें वही सैमसंग अकाउंट लॉगिन है जो मैंने अभी किया था, ठीक। यहाँ पे हमने ये एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है प्ले स्टोर से, ठीक हो गया। ये वाली एप्लीकेशन है, ये इंस्टॉल कर लोगे ना, ओपन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसमें वही सैमसंग अकाउंट होना चाहिए जो उस वाले Frp वाले फ़ोन में डाला हमने। उसके बाद यहाँ पे बैकअप डाटा करना हमने, हमने खाली वही एप्लीकेशन करनी है। ये अपडेट मांगता है, थोड़ा सा टाइम लगता है, मैं स्पीड करता हूँ। बैकअप पे क्लिक कर लोगे, जब ये अपडेट हो जाएगा उसके बाद ऐसे आ जाएगा, आप खाली एप्लीकेशन अपडेट वो बैकअप कर लो, ठीक है। यहाँ पे इसको होने दो बैकअप। जब ये बैकअप हो जाता ना, देखो अब हम चेक करते हैं एक बार, इसमें वो एप्लीकेशन आई नहीं, ठीक है। रिस्टोर पे करते हैं, रिस्टोर डेटा पे क्लिक करते हैं, कौन सा फ़ोन था वो, A51। एप्लीकेशन देखता हूँ मैं वो आई या नहीं आई, ये पहले नंबर पे आ गई, ठीक है, ये आ गई इसमें। अब देखो वो यही हमने सैमसंग अकाउंट इस वाले फ़ोन में डाला जिसमें हम Frp है। अब हम जाएंगे सेटिंग में, ठीक है। वहाँ पे सेटिंग में हमने अकाउंट में जाना है, अकाउंट एंड बैकअप, इसमें हमने रिस्टोर करना है। बैकअप उस वाले फ़ोन से किया तो इसमें हमने रिस्टोर, ये देखो अपडेट मांग रहा है, अपडेट थोड़ी बहुत आगे करता हूँ स्पीड, क्योंकि ये टाइम खाता कभी कभी दो मिनट अपडेटिंग के, ठीक है। तो कौन सा फ़ोन था वो, A51 था शायद, हाँ, जिससे हमने वो बैकअप लिया था। तो अब हमें यहाँ पे रिस्टोर करना है, एक ही एप्लीकेशन चाहिए हमें, ये वाली, ठीक हो गया। इसको हमने डन करना है, यहाँ पे इंस्टॉल करना है, ठीक है। देखो ये खुद ब खुद जैसे हम प्ले स्टोर से करते या गैलेक्सी स्टोर से करते हैं वैसे ही यहाँ पे ये इंस्टॉल, अगर हम डायरेक्ट ये वाली एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेंगे ना एंड्रॉयड 10 11 में बिल्कुल भी नहीं इंस्टॉल होती, ठीक, एमटीपी मोड पे जिस फ़ोन में Frp लगी होती है ऐसे हो जाती है। तो यहाँ पे इसको होने दो, बस थोड़ा सा टाइम लगेगा यहाँ पे इसको एप्लीकेशन इंस्टॉल होने दो। उसके बाद आपको मैं बताता हूँ हमने क्या करना है, ठीक है। वो जो एरर आता है, एक ही आईडी की ज़रूरत होती है बार बार हमें। हम क्या करते थे, अलग अलग जीमेल बनाते थे, तो कोई ज़रूरत नहीं है अलग अलग बनाने की। इसमें क्या होता था, तो ये मतलब इसका जो पैनल है ना इस एप्लीकेशन का, उसमें लॉगिन ही रहता है, वहाँ पे लॉग आउट करना पड़ता है बस। ये हो गया ना डन। अब यहाँ पे ये करते हैं, देख लीजिए। अब अगर आपको न्यू आईडी बनानी है वो भी बता दूंगा मैं आपको। ये देखो एप्लीकेशन आ गई ना, तो यहाँ पे हम नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट गो इट। यहाँ पे देखो, यहाँ पे अगर नया करना है तो यहाँ से बना सकते हो आप, ठीक है। मेरे पास आईडी है तो मैं यहाँ से कर लूँगा Google Chacha, ठीक हो गया। अब मैं पासवर्ड डालता हूँ इसमें, ये पासवर्ड डाला मैंने, साइन इन किया, देखो ये एरर आ गया ना। देखो ये हमने फिक्स कैसे करना है, अच्छे से देख लेना आप, ठीक है। ये देखिए आप <coughs> सॉरी, देखो मैंने क्या करना है, वो एप्लीकेशन ओपन करनी है जो प्ले स्टोर से डाउनलोड की थी ना। तो यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे नेक्स्ट करता हूँ मैं, नेक्स्ट गो इट। यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ मैं हेल्प पे, ठीक हो गया। हेल्प पे जब हम क्लिक कर लेंगे ना दोस्तों, तो यहाँ पे हम थोड़ा बहुत नीचे जाएंगे। ये देखें यहाँ पे ये कहाँ गया, इस पे तो क्लिक होगा ही नहीं, शायद नहीं होगा, नहीं होगा इस पे क्लिक। नीचे जाना हमने, हमने यहाँ पे जाना, कहाँ गया भाई साहब, ये आ गया, इस पे हमने क्लिक करना है, ठीक हो गया। जब यहाँ पे क्लिक कर लेंगे ना, तो एक जगह आपको ये थोड़ा सा नीचे जाओ, यहाँ पे, यहाँ पे जब हम क्लिक करते हैं ना, ये देखो आप कौन, ये यहाँ पे तो ऊपर लॉगिन का ऑप्शन आएगा, ऊपर देखो लॉगिन पहले नंबर पे, ये ये ठीक है। यहाँ पे यही आईडी हमने डालनी है, जो एरर आई थी ना दूसरे फ़ोन में, वही आईडी आपने डालनी है। जैसे Google Chacha सेवन एट सिक्स में लगा रहा हूँ, ठीक हो गया। तो यहाँ पे पासवर्ड भी लगाना, उसके बाद लॉगिन करना है, ठीक है। यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा, ठीक हो गया। उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ पे आप नीचे जाओगे, नीचे जाओगे, यहाँ पे हम कहाँ पे क्लिक करते हैं, ये आ गया।
इस पर हम क्लिक करते हैं। देखो यहाँ पे हमने कहाँ पे जाना है, ये देखो आप, ये ये आ गया, ठीक है, मैनेजर। तो इस पर हम क्लिक कर लेंगे, यहाँ पे वही आईडी दोबारा लगानी है, ठीक है। ये मैं बता रहा हूँ क्योंकि बार बार आपको जीमेल नहीं बनानी पड़ेगी, बार बार इसको आपको दोबारा नहीं करना पड़ेगा। देखो यहाँ पे जितने फ़ोनों में हमने लॉगिन करके रखी होगी ना, तो वो यहाँ पे शो करेंगे, उनको यहाँ से डिलीट करना है बस। ये देखो कितने फ़ोनों में, एक दो तीन, तीन फ़ोनों में लॉगिन है, तो कहाँ ये एक ही फ़ोन में चलती है। अब यहाँ से इनको डिलीट करना है, डिलीट कर दिया, फिर से डिलीट कर दिया, ठीक है। अब दो फ़ोन और बचे हैं, यहाँ से डिलीट करता हूँ मैं, और इस फ़ोन में सेव पासवर्ड नहीं रखना है, ठीक है, नहीं तो ये लॉगिन हो के रहेगा। क्या हो गया इसको भाई, डिलीट हो गया, यहाँ पे ख़त्म हो गया ना काम। देखो बस हमने यहाँ पे बैक जाना है, अब इस फ़ोन का काम ख़त्म हो गया, ठीक है। देखो वहाँ पे मैंने पासवर्ड लगाया था, इसने एरर बताया था, अभी देखो वही वैसा का वैसा ही है। ये देखो नो करता हूँ मैं, अब साइन इन करता हूँ, देखो हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ यहाँ पे थोड़ी बहुत जो परेशानी आती थी वो आप समझ गए होंगे। नाम डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे इसको लगाओगे तो अच्छा रहता है, क्योंकि जो क्यूनक्स है ना आगे यहाँ पे ये कभी-कभी दिक्कत करता है अगर हम नाम नहीं डालते, ठीक है। देखो मैंने पहले नाम नहीं डाला था, कुछ भी टाइप कर लो, ए बी सी डी कुछ भी। देखो यहाँ पे मैं इसको परमिशन देता हूँ ना, ये दिखेगा ऑफ ही है, फिर मैं ऑन कर लूँगा, देख लेना। कभी-कभी हम छोटी सी बात भूल जाते हैं ना, इसलिए नहीं होता। देखो ऑफ ही है ना, अब मैं ऑन कर लूँगा इसको, देखो ऑफ है, ये देखो अब हो गया ऑन। नहीं तो पहले नाम रखना था हमने, वो जो डिवाइस बता रहा था। नेक्स्ट फिनिश करता हूँ मैं, नहीं करता कभी-कभी थोड़ा टाइम लेता है। जो छोटे फ़ोन होते हैं ना जिनकी स्टोरेज कम होती है, तो वो ऐसा करते हैं। अब हमने ऐप मैनेजर पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे क्लोज़, यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक करके हमने क्या सर्च करना है, एम ओ डी ई। ये खुद ही मिनिमाइज़ हो जाता है एक दो बार, याद रखना है, ठीक है। <coughs> सॉरी, ये देखो हुआ ना मिनिमाइज़। तो यहाँ पे हमने क्या टाइप करना है, एम दो बार हो गया मिनिमाइज़ खुद ही, अब नहीं होगा। एम ओ डी ई, ये देखो सर्विस मोड ये नीचे आ गया, ठीक। अब तीसरे नंबर पे जाना है, लास्ट पे जाना है, लास्ट जो थर्ड है तीसरा, ये सर्विस मोड, इस पे ओपन करना है। यहाँ पे M T P plus A D B है, इस पे हमने क्लिक करना है, ठीक है। अब मैं टूल भी आपको यही टूल सामने शो करवाऊंगा, इससे हमने इसको Frp Bypass करना है ए डी बी पे। ये जो पहला वाला है ना, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पे क्लिक किया, ये लास्ट वाला रीसेट एफ आर पी पे क्लिक कर लो बस। यहाँ पे इसने फेल बताया, शायद यू एस बी ख़राब है, निकाल के लगाता हूँ।
एक सेकंड इसको फिर करता हूँ मैं, हाँ है, ठीक है। M T P plus A D B पे क्लिक किया, यू एस बी लगाया, दोबारा हम रीसेट एफ आर पी पे क्लिक करते हैं तो फ़ोन यहाँ पे कुछ बता देगा परमिशन देने के लिए। हाँ, यहाँ पे ऑलवेज पे अलाउ कर लो, फ़ोन रिस्टार्ट हो जाएगा, एफ आर पी बाईपास हो गया, ठीक है। ये देख लीजिए फ़ोन रिस्टार्ट खुद ही हो गया, एफ आर पी डन। तो अगर आपको समझ आया होगा तो अच्छी बात है, अगर नहीं समझ आया होगा दोबारा देख सकते हो वीडियो को। तो अगर कहीं पे मैं मिस हो गया उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, कमेंट करके बता सकते हो आप कहाँ पे गलत हुआ या कुछ भूल गया मैं बोलना। अब मैं आपको बता दूँ, वो जो, जो फ़ोन ये ब्राउज़र नहीं निकालते, जो पीसी, आप उनको सैमसंग यूएसबी ड्राइवर हटा दो, ठीक है। उसके बाद सैम की वेब, सैम की आप सीधा सर्च कर लो गूगल में, कंप्यूटर में, वहाँ पे यूएसबी ड्राइवर मिलेगा, वो डाउनलोड कर लो। इंस्टॉलिंग के टाइम कोई फ़ोन आपके पास सैमसंग होना चाहिए जिसकी यूएसबी लगा के रखो कंप्यूटर के साथ। उसके बाद आपको सामने इंस्टॉल करना, तो सामने फिर अच्छे से आ जाएगा, फिर ब्राउज़र भी निकल जाता है। तो ये एक्सपेरिमेंट पहले मुझे नहीं पता था, तो जो यूट्यूबर है ए मोबाइल टेक है, उन्होंने मुझे बताया हुआ, तो ये काम कर गया, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, कमेंट, शेयर, अगर नए हो तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाना। ओके दोस्तों, ये देख लीजिए, ये थोड़े बहुत ड्रामे करता है, कभी कभी एक मिनट दो मिनट, तो कभी हो जाता है जल्दी, तो बस हो गया। ओके, लव you, अल्लाह हाफिज़।